अस्सलाम क्लास। आज के लेक्चर के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि हमने जो लास्ट लेक्चर में जो मल्टीपल स्टाइल्स पढ़े थे, यानी कि मैसेजिंग स्टाइल थे, बिग पिक्चर स्टाइल थे, मीडिया स्टाइल्स थे, इन बॉक्स स्टाइल्स थे, ठीक है। सो उसके अंदर से कुछ स्टाइल्स हमारे पास बाकी हैं, सो उसको आज हम डिस्कस करेंगे कि मैसेजिंग स्टाइल्स क्या होते हैं, डायरेक्ट रिप्लाई अगर आपने किसी को करना है तो वो स्टाइल्स क्या होते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। मैसेजिंग स्टाइल्स में क्या होता है कि देखें, जब भी कोई Notification अगर मैं यहाँ पर सेंड कर रहा हूँ तो ये Notification मुझे अगर आ रहा है तो यहीं पर मुझे अगर इसका रिप्लाई देना हो, मेरे पास कुछ मैसेजेस अगर आए हुए हैं, सो मुझे अगर उसका रिप्लाई देना है तो मैं यहीं पर डायरेक्ट रिप्लाई के बटन पे क्लिक करूँ और यहाँ से रिप्लाई एंटर कर दूँ, ठीक है। सो ये मेरे पास डायरेक्ट रिप्लाई या मैसेजिंग स्टाइल्स होते हैं जो कि मैं किस तरह से क्रिएट कर सकता हूँ। मैसेजिंग स्टाइल बेसिकली होता है कि आपको पर्सन की चैट डिस्प्ले हो रही है Notification में, और आप डायरेक्ट रिप्लाई क्या होता है कि यहीं से आप रिप्लाई कर सकते हैं उसको, ठीक है, जैसे आपने व्हाट्सएप पे और अदर प्लेटफॉर्म्स पे देखा हुआ है। सो उसके लिए अब हमें क्या करना है, मैं Notification चैनल वन पर जा रहा हूँ जो मैंने क्रिएट किया था यहाँ पर, ठीक है। अब इसके अंदर से मुझे आ, क्या कुछ चाहिए या क्या नहीं चाहिए, ठीक है। सो उसको हम देखते हैं किस तरह से हमने इसे मॉडिफाई करना है। जी, यहाँ पर अब मुझे क्या है, मेरे पास मुझे ये स्टाइल्स भी नहीं चाहिए, ठीक है। सो मैं यहाँ से स्टाइल हटा रहा हूँ, मेरे पास जस्ट ये स्टाइल रहेगा, ठीक है। इसके अलावा टाइटल और मैसेज भी मुझे यहाँ पर नहीं चाहिए क्योंकि अब मैं मैसेजिंग पे काम करने लगा हूँ। सो इसको हटा देते हैं यहाँ से, ठीक है। इमेज की भी हमें यहाँ पर ज़रूरत नहीं है, सो इमेज को भी हटा देते हैं और इसी तरह से लार्ज आइकन भी हमें यहाँ पर रिक्वायर्ड नहीं है, तो ये भी इसको भी मैं यहाँ से ख़त्म कर रहा हूँ। अब इसी तरह से क्या है कि यहाँ पर देखिएगा मैसेज इंटेंट के अंदर मुझे यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट की ज़रूरत पड़ती है जिसको हम कहते हैं रिमोट इनपुट के नाम से, ठीक है, जो कि क्या करता है कि आपका रिमोटली जो रिप्लाई आप कर रहे होते हैं उसको जो है वो कंट्रोल करता है। उसके लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ पर जस्ट मेंशन करूँगा रिमोट इनपुट, ठीक है। रिमोट इनपुट को आप कोई भी रेफरेंस वेरिएबल दे देते हैं हम equal to new report remote input. So ये मेरे पास क्रिएट हो गया। डॉट बिल्डर मैं बिल्ड करना चाह रहा हूँ। अब इसके अंदर क्या, सबसे पहले तो आप की देते हैं रिप्लाई की, जिसके थ्रू आपने इसको रिसीव करना है अपना जो रिप्लाई होता है। सो मैं यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ रिप्लाई अंडरस्कोर की के नाम से, ताकि मैं इसी के साथ इसको दोबारा से रिसीव करूँ। डॉट सेट लेबल, अब आपने लेबल भी इसको सेट, लेबल बिल्कुल इधर काम करता है जैसे हम आ, वो काम करते हैं ना, हिंट के तौर पे आपका जो होता है वो काम कर रहा होता है लेबल आपका, ठीक है। सो अब इसके अंदर हम लेबल डिफाइन करेंगे, अपना कोई भी लेबल आप डिफाइन कर सकते हैं, लाइक मैं डिफाइन कर रहा हूँ आंसर, कुछ भी डिफाइन कर दें आप यहाँ पर, ठीक है, आंसर हो गया। और लास्ट वन हमारे पास क्या होगा, इसको हम करेंगे बिल्ड। सो ये हमारे पास क्या हो गया, बिल्ड हो गया, और लास्ट पे आप टर्मिनेटर डालेंगे। सो ओके, ये हमने एक रिमोट बिल्डर जो था उसे क्रिएट कर लिया रिमोट इनपुट के। अभी क्या करना है, अभी मुझे इसी रिमोट इनपुट बिल्डर के नीचे यहाँ पर अब मेरे पास जो ये एरर मैसेज डिस्प्ले कर रहा है, सो इसको हम सिंपली यहाँ पर चेक कर लेते हैं कि हमारे पास जो ये बता रहा है कि किटकैट वर्जन जो है उनकी डिपेंडेंसी रिक्वायर्ड है। सो यहाँ पर हम चेक ऐड कर लेते हैं ऊपर एनोटेशन का। सो ये मेरे पास रिमोट बिल्डर क्रिएट हो गया।
अभी क्या करना है मुझे यहाँ पर इस रिमोट इनपुट के ऊपर मुझे अब पेंडिंग इंटेंट बनाना है अपने, यानी कि ब्रॉडकास्ट रिसीवर जो मैंने बनाया था कि मैं रिप्लाई करूँगा तो उसे रिसीव कौन करेगा। सो उसके लिए हमें ऑलरेडी जो मैं आपको पिछले प्रीवियस लेक्चर के अंदर बता चुका हूँ कि किस तरह से हम इसे क्रिएट कर सकते हैं। सो उसी को मैं यूज़ कर रहा हूँ। यहाँ पर मैं इंटेंट का ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लेता हूँ सबसे पहले तो, ठीक है, और इसको मैं नाम दे लेता हूँ रिप्लाई इंटेंट, कोई भी नाम दे सकते हैं आप। सो न्यू इंटेंट। अच्छा जी, अभी इस इंटेंट के अंदर सबसे पहले तो दिस पास करूँगा, उसके बाद अपना रिसीवर जो हमने रिसीवर का नाम रखा हुआ था यहाँ पे notice broadcast dot class, so ये मेरे पास क्रिएट हो गया। इसके बाद मुझे पेंडिंग इंटेंट बनाना है क्योंकि मैंने एक्शन बटन्स पे काम करना है अभी। सो मैं यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ pending intent equal to pending intent dot get broadcast, ठीक है, क्योंकि हम यहाँ पे ब्रॉडकास्ट पे काम कर रहे हैं। सो मैं इसको एक्सप्लेन कर चुका हूँ आपको डिटेल में। सो रिक्वेस्ट कोड हमारा ज़ीरो होगा क्योंकि सेम एक्टिविटी पे काम कर रहे हैं हम, एक ही एक्टिविटी के अंदर रहते हुए हमने सेम को कॉल करना है। सो इसलिए मैंने दोनों का रिक्वेस्ट कोड सेम रखा हुआ है, ठीक है। सो रिप्लाई इंटेंट पास करेंगे इसके अंदर हम, और लास्ट में फ्लैग भी हमने इसको क्या रखना है, ज़ीरो रखना है, क्योंकि मैं इसमें कोई भी अपडेशन करना नहीं चाह रहा हूँ, ठीक है। सो ये मेरे पास एक पेंडिंग जो इंटेंट था वो भी क्रिएट हो गया ब्रॉडकास्ट रिसीवर के लिए, और रिमोट इनपुट भी मैंने क्रिएट कर लिया हुआ है। अभी इसके नीचे जस्ट मुझे यहाँ पर Notification कॉम्पैक्ट का एक एक्शन क्रिएट करना है, ठीक है, ताकि वो एक्शन बटन रिप्लाई का जिसके ऊपर मैं क्लिक करूँ तो मैं रिप्लाई जो है वो कर सकता हूँ। सो उसके लिए मुझे यहाँ पर सिंपली Notification कॉम्पैक्ट को यूज़ करना है, कॉम्पैक्ट डॉट एक्शन यहाँ पर हम यूज़ करेंगे, ठीक है। सो ये मेरे पास आ गया एक्शन। अब इसके अंदर इसको मैं नाम दे लेता हूँ रिप्लाई एक्शन का, आप कोई भी नाम दे सकते हैं, ठीक है। So equal to new, so notification compat dot action ये मेरे पास आ गया, ठीक है। और डॉट यहाँ पर आप यूज़ करेंगे सॉरी डॉट बिल्डर, ठीक है। सो ये बिल्डर का एक ऑब्जेक्ट क्रिएट होगा। अब इस बिल्डर के ऑब्जेक्ट के अंदर आ, तीन चीज़ें थी हमारे पास। सबसे पहले आपने उसका आइकन पास करना था, फिर रिप्लाई का जो आप टाइटल लिखना चाहते हैं, और फिर आपके पास पेंडिंग इंटेंट होता है, ठीक है, जो कि हम डिस्कस कर चुके हैं। सो यहाँ पर मैं आर डॉट ड्रॉएबल डॉट, अभी ड्रॉएबल में हमारे पास जो आइकन्स पड़े हुए हैं मैं उन्हीं में से किसी को यूज़ कर लेता हूँ, ठीक है, कोई नया आइकन नहीं यूज़ कर रहे। लाइक मैं चैनल वन वाला आइकन यूज़ कर रहा हूँ यहाँ पर, ठीक है, कॉमा, और देन आप उसका टेक्स्ट यहाँ पर मेंशन करेंगे। टेक्स्ट में हम मेंशन कर देते हैं reply, and then last one हमारे पास क्या चीज़ होती है जो कि रिप्लाई इंटेंट आप बना चुके हैं, उसी को मैं क्या करूँगा यहाँ पर, सॉरी रिप्लाई इंटेंट नहीं, यहाँ पर हमने बनाया था पेंडिंग इंटेंट वन, ठीक है। सो इसी को हम यहाँ पर यूज़ करेंगे पेंडिंग इंटेंट वन के नाम से, जो कि ऑब्जेक्ट में यहाँ पर क्रिएट कर चुका हूँ। सो ये मेरे पास एक क्रिएट हो गया। लास्ट वन आपने इसको यहाँ पर जो कॉल करना है, सबसे पहले तो हम इसमें ऐड करेंगे रिमोट इनपुट हमारा, ठीक है, जो कि हम ऊपर क्रिएट कर चुके हैं। सो रिमोट इनपुट, और लास्ट में हम इसको कर देंगे बिल्ड, ठीक है, ताकि ये हमारे पास अब बिल्ड हो सके, ठीक है। और इसमें जस्ट हम ऑल्ट इंटर करते हैं।
ओके, सो ये रिमोट इनपुट हमारे पास क्रिएट हो गया बिल्ड करके, ठीक है। लास्ट वन, अब जो हमने यहाँ पर चीज़ ऐड करनी है, ठीक है, मैसेजिंग का ऑब्जेक्ट, मैसेजिंग स्टाइल का एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करना है ताकि जो मैसेज है आपके Notifications के अंदर वो भी आपको डिस्प्ले हो रहे हो। सो वो किस तरह से हमने यहाँ पर डिस्प्ले करने हैं। यहाँ पर मैं यूज़ करूँगा Notification Messaging Style का, ठीक है। मैसेजिंग स्टाइल पे आप किस तरह से यूज़ कर सकते हैं, Notification compact dot messaging style आ गया मेरे पास, ठीक है। इसको आप कोई भी नाम दे लें, लाइक मैसेजिंग स्टाइल मैं नाम दे रहा हूँ इक्वल टू, उसके बाद इसका ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लेते हैं हम new Notification compact dot messaging style. ये मेरे पास मैसेजिंग स्टाइल के अंदर अब आप टेक्स्ट पास करते हैं यूज़र का, ठीक है, कि जो आपकी तरफ से मैसेज आएगा वहाँ पर आप क्या डिस्प्ले करवाना चाहते हैं। लाइक मैं वहाँ पर डिस्प्ले करवा देता हूँ मी कि ये मेरा मैसेज है जो कि डिस्प्ले हो रहा है, ठीक है। और उसके बाद आपने क्या करना है कि आपकी जो कन्वर्सेशन पूरी चल रही है उसका जो टाइटल है वो भी आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। लाइक मैं यहाँ मेंशन कर रहा हूँ messaging style dot set conversation title, ठीक है। आप कुछ भी मैसेज करते हैं, लाइक मैं यहाँ पे मेंशन कर रहा हूँ जमी डमी चैट, आप कोई भी अपनी जो है वो चैट का टाइटल यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। अभी लास्ट वन मुझे क्या करना है, मुझे इसी मैसेजिंग स्टाइल को उठाकर अपने स्टाइल के अंदर लेके जाना है ताकि मैं यहाँ पर भी इसको ऐड कर सकूँ। जहाँ पर मैं पास कर देता हूँ मैसेजिंग स्टाइल। अभी आप यहाँ पर देखेंगे ये तो पास हो गया, लेकिन हमारी एप्लीकेशन में कोई भी मैसेजेस ऐड नहीं है, ठीक है। सो इसमें कोई भी चैट ऐड नहीं होगी, तो हमें कुछ डमी मैसेजेस जो हैं वो ऐड करना पड़ेंगे अपनी एप्लीकेशन में। सो उसको एक बार ऐड कर लेते हैं। उसके लिए क्या करना होगा, हमें यहाँ पर एक जावा क्लास बनानी पड़ेगी, ठीक है, मैसेजिंग की, जिसके अंदर हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम सिंपल टेक्स्ट, सेंडर का नाम और अपना जो टाइम स्टैम्प है उसको यहाँ पर क्रिएट करेंगे ताकि वो ऑटोमेटिक जनरेट हो हमारे पास और उसे हमें पास करना होगा इन तीनों आर्गूमेंट्स को उस मैसेज ऑब्जेक्ट के अंदर। सो यहाँ पर मैं क्रिएट कर रहा हूँ मैसेज क्लास एक। सो मेरे पास मैसेज क्लास क्रिएट होगी। अब इस क्लास के अंदर आपको क्या करना है, सबसे पहली चीज़ चार सीक्वेंस हम यहाँ पर टेक्स्ट पास कर देते हैं, ठीक है, और उसके अलावा यहाँ पर टाइम पास कर दिया मैंने, ठीक है, और लास्ट वन हमारे पास है सेंडर का नाम जो कि आप पास करना चाहते हैं। और इसके बाद मुझे जस्ट इसका इनका कंस्ट्रक्टर यहाँ पर क्रिएट करना है। सो मैं कंस्ट्रक्टर क्रिएट कर देता हूँ यहाँ पर एक, ठीक है। सो ये कंस्ट्रक्टर क्रिएट कर दिया मैंने। यहाँ से मैं टाइम को हटा रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि मुझे इसकी ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर जस्ट मैं दोनों पास करूँगा और टाइम जो है इसको हम यहाँ पर जो सिस्टम का मिली सेकेंड्स है वहाँ से जनरेट कर लेते हैं। लाइक मैं यहाँ जनरेट कर रहा हूँ सिस्टम dot current milli seconds, ठीक है, टाइम जो मिली सेकेंड्स के अंदर है वो सिस्टम ऑटोमेटिकली जनरेट करके इसके अंदर स्टोर करवा देगा जब कभी भी हम इसको कॉल करेंगे। ऑल्ट इंसर्ट करें आप और यहाँ पर गेटर मेथड बना देते हैं तीनों के, ठीक है। तीनों से हम क्या करेंगे, ये वैल्यूज़ जो हैं वो रिसीव कर लेंगे, टेक्स्ट भी और टाइम भी और हमारे पास सेंडर भी, ठीक है, जो तीनों हम यहाँ से रिसीव कर सकते हैं। सो ये मैसेज का ऑब्जेक्ट क्रिएट हो गया मेरे पास। अभी क्या चलते हैं, हम अपनी मेन एक्टिविटी में आते हैं। सो मैं यहाँ पर ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लेता हूँ अपनी मैसेजिंग क्लास का, ठीक है। उसके लिए हमें क्या करना होगा, सो मैं यहाँ पर स्टैटिक एक लिस्ट क्रिएट कर रहा हूँ, ठीक है। उस लिस्ट के अंदर अपनी मॉडल क्लास पास कर लेते हैं हम, जो मैसेज की हमने क्रिएट की हुई है। सो ऑल्ट इंटर करते हैं, इसको इंपोर्ट कर लिया हमने, ठीक है। यहाँ पर अब आप जनरेट करते हैं, लाइक मैं यहाँ पर एम एस जी इंटर कर रहा हूँ मैसेजेस। सो ये मेरे पास मैसेज क्रिएट हो गया, equal to new array list यहाँ पर क्रिएट होगी मेरी। ओके, अब इस अरे लिस्ट के अंदर हम क्या करते हैं, ऑन क्रिएट मेथड के अंदर कुछ डमी मैसेजेस जो हैं वो ऐड कर लेते हैं। लाइक मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ M S G dot add list के अंदर जिस तरह से हम वैल्यूज़ ऐड करते थे, सो यहाँ पे ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लेते हैं। ऑब्जेक्ट क्रिएट हो गया। अब इस ऑब्जेक्ट के अंदर सबसे पहली चीज़ तो आपको मैसेज यहाँ पर इंटर करना है। लाइक मैं मैसेज इंटर कर रहा हूँ हाई, और इसके बाद आपको सेंडर का नाम जो है उसे क्रिएट करके देना है कि ये सेंडर कौन सा है, ठीक है। सो यहाँ पर आप सेंडर जो मर्जी क्रिएट कर सकते हैं। लाइक मैं यहाँ पर एक सेंडर क्रिएट कर रहा हूँ। ओके, अब इसी मैसेजेस को मैं कॉपी करता हूँ और पेस्ट कर लेते हैं हम। सो, यहाँ पर आप जेंडर चेंज कर सकते हैं कोई भी, फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर चेंज कर रहा हूँ मैथ। ओके, ये एक और मैंने मैसेज क्रिएट यहाँ पर राइट किया, लेकिन इसके सेंडर की जगह पर मैं यहाँ पर पास कर रहा हूँ नल। अब इसका मतलब ये है, ओके, ये जो नल आपने यहाँ पर पास किया है ये वो मैसेज होगा जो कि आपकी तरफ से गया, यानी कि यहाँ पर जो आपने ऐड किया था अपना नाम, आ, कहाँ पर गया ये मी, ये मैसेजिंग स्टाइल के ऐप के अंदर जब सेंडर आप पास नहीं करेंगे तो ये मैसेज आपकी तरफ से ट्रांसफ़र होगा, इसके ऊपर यहाँ पर लिखा होगा मी, ठीक है। और अगर ये आपने नहीं दिया हुआ, अगर आप यहाँ पर सेंडर का नाम दे देते हैं तो फिर ये क्या होगा कि यहाँ पर उस सेंडर का नाम होगा जो कि आप यहाँ पर पास कर रहे हैं इस मैसेज को, ठीक है। नाउ अभी हमने क्या करना है, यहाँ पर जहाँ पर आपने मैसेजिंग का अपना ऑब्जेक्ट क्रिएट किया हुआ था, ठीक है, इसी ऑब्जेक्ट के नीचे हम ये सारे मैसेजेस जो है अपने मैसेजिंग स्टाइल के अंदर पुट करेंगे। The form of for each loop मैं यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। अब इसके अंदर सबसे पहले तो हमारा जो मैंने मैसेज का क्रिएट की हुई थी यहाँ पर हमारे पास मॉडल क्लास, ठीक है, उसको हम यूज़ कर लेते हैं मैसेज। सो यहाँ पर हमने ये मैसेज अपनी क्लास यूज़ कर ली, ठीक है। और उसके बाद मैं इसको कोई भी नाम दे लेता हूँ, चैट मैसेज का नाम दे लें आप, कोई भी आपने नाम देना है अगर, ठीक है। सो इसके अंदर हम, हमने ऊपर जो लिस्ट क्रिएट की थी एम एस जी के नाम से, सो ये मेरे पास वो लिस्ट आ गई, ठीक है, कंप्लीट अरे लिस्ट जो ऊपर मैंने क्रिएट की हुई है। अब इस लूप के अंदर आपको क्या करना है, इस लूप के अंदर रहते हुए सबसे पहले तो आप क्रिएट करेंगे notification compat dot message message style, ठीक है, कॉम्पैट डॉट, सो यहाँ पर आपको यूज़ करना है, सॉरी हम यूज़ करते हैं notification compat dot messaging style dot message, ठीक है। अब इस मैसेज के अंदर आपको क्या चीज़ चाहिए, ठीक है, वो हमने देखना है। यहाँ पर मैं फॉर एग्जांपल यूज़ कर रहा हूँ Notification, इसको नाम दे लेते हैं हम मैसेज इज इक्वल टू। अब इज इक्वल टू के अंदर क्या होगा कि हम इसका ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे new notification messaging style dot message. अब इस मैसेज के अंदर आपको तीनों चीज़ें पास करनी है। सबसे पहला आर्गूमेंट हमारा क्या था कि हम यूज़ कर लेते हैं chat message dot get text के जो हमने सबसे पहले सेंडर का नाम वहाँ पर टेक्स्ट पास किया था अपना, ठीक है, उसको हमने गेट कर लिया। उसके बाद हमारे पास सेकंड वन आर्गूमेंट यहाँ पर होता है कि वो जो टाइम स्टैम्प हमने वहाँ पर क्रिएट किया था तो उसको हम यहाँ पर गेट कर लेते हैं गेट टाइम। और थर्ड वन आर्गूमेंट हमारे पास क्या चीज़ है कि आपको गेट करना है सेंडर का नाम जो कि आप वहाँ पर पास कर रहे थे। सो मैं यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ डॉट गेट सेंडर। सो ये मेरे पास तीनों चीज़ें यहाँ पर यूज़ हो गई हैं, ठीक है। अब इस लूप से जैसे ही आप बाहर आएंगे, सॉरी ये जब आप ये गेट कर लेंगे चीज़ें तो इसको आपको ऐड करना है Messaging Style के अंदर। सो मैं Messaging Style यूज़ कर रहा हूँ डॉट ऐड मैसेज, ये पूरे का पूरा मैसेज जो है मेरा उस Messaging Style के अंदर ऐड हो जाएगा। सो इसको मैं पास कर देता हूँ Notification मैसेजेस के अंदर, जो कि मैंने ये वाला मैसेज बनाया हुआ था इसको मैंने पास कर दिया ऐड मैसेज के अंदर, ठीक है। सो ये मेरे पास क्या हुआ है, कंप्लीट दिखने में थोड़ा सा कंफ्यूज लगता है, लेकिन कंफ्यूजन क्रिएट करता है, लेकिन इतना है नहीं। जस्ट आपको Notification कॉम्पैक्ट मैसेज का स्टाइल क्रिएट किया, इसके अंदर आपने वो मैसेज अपना कंप्लीट गेट किया जिसमें टाइम, टेक्स्ट और आपका सेंडर था, और उसको आपने मैसेज के अंदर क्या कर दिया, ऐड करके Messaging Style में ऐड कर दिया, ठीक है। अभी यहाँ पर हम आएंगे अपने Notification के अंदर, ठीक है। यहाँ पर हमें कुछ एक दो चीज़ें सेट करनी है। वो क्या है कि सबसे पहली चीज़ तो आपका जो यहाँ पर आपने बनाया हुआ था जो एक्शन बटन ऊपर क्रिएट किया आपने, ठीक है, कि डायरेक्ट रिप्लाई का जब उस पर क्लिक होगा तो उस एक्शन बटन को यहाँ पर आपको आ, इन जो है ना वर्किंग स्टेट के अंदर लेकर आना है। सो यहाँ पर मैं यूज़ कर रहा हूँ डॉट ऐड एक्शन, ठीक है। सो ऐड एक्शन हमने किया। अब इस ऐड एक्शन के अंदर आपने यहाँ पर एक्शन का नाम क्या दिया हुआ था, रिप्लाई इंटेंट के नाम से, ठीक है। सो हमें यही वाला जो रिप्लाई इंटेंट है, सो इसी को हमें क्या करना है, इसके अंदर पास करना है इस पूरे के पूरे रिप्लाई एक्शन को। सो रिप्लाई एक्शन को जो हमने बेसिकली नाम दिया हुआ है वो यहाँ पर रिप्लाई इंटेंट को क्रिएट करने के बाद ये Notification का हमने जो रिमोट ऑब्जेक्ट बनाया था जिसको रिप्लाई एक्शन का कह रहे हैं हम, सो एज it is मैं इसको यहाँ पर पास कर रहा हूँ रिप्लाई एक्शन, ठीक है। सो ये पास हो गया। दूसरी चीज़ कि आपको यहाँ पर कलर्स ऐड करने हैं, डॉट सेट कलर।
कलर बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपको पता होना चाहिए कि आपकी चैट का कलर और होता है और जो बाकी रेस्ट ऑफ द यूज़र्स हैं उनका कलर जो होगा वो और कोई होगा, ठीक है। सो आपकी ऐप को यहाँ पर मैं फर्स्ट वन यहाँ पर हम कलर अप्लाई कर देते हैं, फॉर एग्जांपल ग्रीन, ठीक है। सो ग्रीन कलर यहाँ पर मैं अप्लाई कर रहा हूँ। अभी हमें क्या करना है, अभी हमें जाना है अपने रिसीवर के अंदर और वहाँ पर जाना है कि जब हमारे पास कोई मैसेज रिसीव होगा तो हमें क्या करना है, ठीक है। यहाँ पर हमने सिंपल टोस्ट वाला काम किया हुआ था, सो इसको मैं थोड़ा सा मॉडिफाई करूँगा। यहाँ पर क्या करना है, मुझे ये दोनों चीज़ें यहाँ पर रिसीव नहीं करनी, सो मैं इसको हटा रहा हूँ। यहाँ पर सबसे पहली चीज़ तो आपको बंडल की फॉर्म के अंदर जो आपका रिमोट ऑब्जेक्ट था, ठीक है, उसको यहाँ पर आप गेट करेंगे। सो मैं रिमोट इनपुट को यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ बंडल, और यहाँ पर हम इसको नाम दे लेते हैं रिमोट इनपुट, हमारी कोई भी नाम दे सकते हैं। मैंने रिमोट इनपुट इसलिए दिया ताकि आपको जो है ना समझ आ सके कि ये वाकई रिमोट इनपुट से डाटा को जो है हम गेट कर रहे हैं। सो वर्जन फोर वाला यहाँ पर हम यूज़ करेंगे रिमोट इनपुट। सो ये मेरे पास आ गया डॉट गेट चार, यहाँ पर रिजल्ट फ्रॉम इंटरनेट, ठीक है। सो आप इंटरनेट से रिजल्ट गेट कर रहे हैं, सो उसी को हम यूज़ करेंगे। रिजल्ट आ गया मेरे पास और इसके अंदर मैं पास कर दूंगा इंटेंट। सो ये इंटेंट आ गया मेरे पास। अब यहाँ पर जस्ट मुझे एक कंडीशन चेक करनी है कि मेरे जो बंडल है वो नॉट इक्वल टू नल हो, और उसके बाद ही मैं इसमें से क्या करूँगा, वैल्यूज़ को गेट करूँगा। अब वैल्यूज़ कैसे गेट होंगी, मैंने वहाँ पर चार सीक्वेंस के अंदर उसकी रिटर्न टाइप रखी हुई थी, सो मैं इसको नाम दे रहा हूँ। ये मेरे पास अब टेक्स्ट जो होगा वो रिप्लाई टेक्स्ट होगा कि जो भी मैं यूज़र वहाँ पर इंटर कर रहा होगा ना, रिप्लाई के बटन पे क्लिक करने के बाद यूज़र ने कुछ भी इंटर किया, सो वो टेक्स्ट यहाँ पर मेरे पास रिसीव होगा। अब उसके लिए मैं यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ dot remote input dot get char sequence, जो भी यूज़र वहाँ पर इंटर कर रहा होगा। अब इसके अंदर मुझे की पास करनी है, की कौन सी होगी, यहाँ पर देखिएगा मेन एक्टिविटी में जो मैंने आपको ये की लिखवाई थी कि जब यूज़र रिमोट इनपुट के अंदर कुछ भी टेक्स्ट इंटर कर रहा होगा अपना रिप्लाई में, सो उसकी जो भी की होगी, सो ये एज इट इज़ की हमें क्या करनी है, अपने यहाँ पर रिसीवर के अंदर पास करनी है रिप्लाई की। सो ये मेरे पास आ गई। अब यहाँ पर अब जो भी यूज़र ने रिप्लाई किया है वो भी तो हमें उस मैसेज के अंदर डिस्प्ले करना है अपने मैसेज इंटेंट के अंदर। सो मैं यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ मैसेज का ऑब्जेक्ट अगेन। सो ये मेरे पास आंसर होगा जो भी यूज़र ने किया है, ठीक है। सो नया ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लेते हैं इसका मैसेज, और इसके अंदर मैं ये अपना एक तो रिप्लाई टेक्स्ट पास करूँगा। सेकंड वन चीज़, मेरे पास जो सेंडर होगा उसको मैं नल पास करूँगा। नल इसलिए पास किया क्योंकि नल पास करेंगे तो वो आप कंसीडर होंगे कि ये आपने रिप्लाई किया है, ठीक है। अब उसके बाद हम इसको ऐड कर देते हैं मेन एक्टिविटी डॉट ये मैसेज हमारा जो उधर हमने लिस्ट क्रिएट की हुई थी उस लिस्ट के अंदर ऐड कर देंगे इस पूरे के पूरे आंसर वाले मैसेज को भी कि ये भी आपने वहाँ पर कर दिया है ऐड। यहाँ पर देखिएगा कि मैंने यहाँ पर इसीलिए इसको जो लिस्ट क्रिएट की थी इसको प्राइवेट नहीं किया था क्योंकि मुझे इसको एक्सेस करना था इधर ब्रॉडकास्ट रिसीवर के अंदर भी, ठीक है। अगर मैं उसे प्राइवेट कर देता हूँ, यहाँ पर देखिएगा जैसे बाकी वेरिएबल्स को मैंने प्राइवेट किया है, सो ये एक्सेसिबल नहीं रहेगा मेरे पास यहाँ पर, ठीक है, वेरिएबल। सो इस वजह से मैंने यहाँ पर इसे प्राइवेट नहीं किया था ताकि मैं इसे एक्सेस कर सकूँ ब्रॉडकास्ट रिसीवर के अंदर। सो अभी इसको एक बार तो टेस्ट करते हैं एप्लीकेशन को, ठीक है, देखते हैं कि उसकी वर्किंग क्या है, उसके बाद देखेंगे कि उसके अंदर हम मज़ीद क्या मॉडिफिकेशन जो है वो कर सकते हैं एप्लीकेशन में।
जी, यहाँ पर अभी हमें कुछ भी टाइटल और मैसेज इंटर नहीं करना, क्योंकि हमें पता है कि यहाँ पर मैंने टाइटल और मैसेज को बिल्कुल यूज़ ही नहीं किया, क्योंकि हम यहाँ पर मैसेजिंग का ऑब्जेक्ट यूज़ कर रहे थे, ठीक है। सो डायरेक्टली मुझे यहाँ पर नोटिस सेंड करना है। सो यहाँ देखिएगा, जैसे आप इसको एक्सपेंड करेंगे तो ये देखें डमी डमी चैट क्रिएट होगी हमारी, जॉन का मैसेज स्मिथ और मी की तरफ से हेलो आया हुआ है, ठीक है, जिसको मैंने यहाँ पर नल पास किया था एज अ सेंडर। तो ये मेरे पास चैट आ गई। जैसे ही आप इसको रिप्लाई करेंगे तो आप देखेंगे कि ये आपके वाला भी क्या हो गया, ग्रीन हो गया, जिससे आप मैसेज सेंड कर रहे हैं। सो, आ, कुछ भी यहाँ पर लिखेंगे, सो, जैसे ही मैं इसको सेंड करता हूँ तो यहाँ पर देखेंगे ये स्पिन करता रहेगा, लेकिन नथिंग हैपन, कुछ भी नहीं यहाँ पर हो रहा, ना ही आपका मैसेज यहाँ पर डिस्प्ले हो रहा है। क्यों नहीं हो रहा? क्योंकि हमने Notification को अपडेट नहीं किया कि अगर उसका मैसेज आ जाए तो अपडेट हो और वो आपकी लिस्ट के अंदर शामिल हो जाए और फिर दोबारा क्या होगा, ठीक है। सो उसके लिए आपको क्या करना है कि आपको जो हमने यहाँ पर ब्रॉडकास्ट रिसीवर में मैसेज बनाया, जो हमारा Notification का कोड है, वो सारे का सारा दोबारा से पेस्ट करना है यहाँ पर मेन एक्टिविटी से कॉपी करने के बाद, ताकि हम उसे क्या कर सकें, दोबारा से अपडेट कर सकें अपने पूरे के पूरे Notification को। सो मेन एक्टिविटी में चलते हैं। यहाँ पर देखिएगा कि हमें क्या करना है, हमें इस मेथड को, इस पूरे के पूरे कोड को जो हमने यहाँ पर Notification वन वाले चैनल में काम किया हुआ है, सो इस मेथड को आपको क्या करना है, आपको एक्सेस करना है। ये जो यहाँ पर हमने आ, कोड किया हुआ है, ये देखिएगा, इस पूरे के पूरे चैनल को आपको एक्सेस करना है ब्रॉडकास्ट रिसीवर के अंदर, लेकिन आप इसको डायरेक्टली एक्सेस नहीं कर सकते क्योंकि व्यू का ऑब्जेक्ट पास नहीं होगा आपका, ठीक है। सो हम यहाँ पर क्या करते हैं, एक दूसरी अप्रोच मैं यूज़ करता हूँ जिसको मैं यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ, लाइक कि मैं प्राइवेट आपका एक मेथड डिक्लेयर कर देते हैं हम, ठीक है, जिस मेथड को आप एक्सेस करेंगे बाय अपने आ, जो भी आपने व्यू यूज़ करना है, ठीक है, उसके थ्रू। सॉरी, प्राइवेट नहीं, पब्लिकली हम एक और मेथड मेथड यहाँ पर मैं क्रिएट कर रहा हूँ, ठीक है, और उसको एग्जैक्टली यही नाम दे देते हैं हम। सो ये नाम मैंने दे दिया यहाँ पर, और इसमें भी व्यू की क्लास में एज इट इज़ पास कर रहा हूँ ये। अब ये जो मेरे पास सेकंड वन मेथड है जिसमें मैंने सारा कोड किया हुआ है, जस्ट मुझे इसको क्या करना है, इस मेथड को मैं चेंज कर देता हूँ। मैं यहाँ पर नाम दे देता हूँ सेंड चैनल Notification, ठीक है। सो मैंने इसको ये नाम दे दिया। अब जैसे इसको ये नाम दिया और इसके अंदर मुझे क्या करना है कि इस पूरे के जो व्यू की क्लास पास हो रही थी, यहाँ पे व्यू की क्लास पास नहीं करूँगा, बल्कि मैं कॉन्टेक्स्ट पास कर लूँगा, ठीक है। अब जैसे ही कॉन्टेक्स्ट पास करेंगे, इसका मतलब ये कि अब ये वाला मेथड मैं एक्सेस कर सकता हूँ अपने रिसीवर से, ठीक है, और जबकि व्यू का ऑब्जेक्ट मैं यहाँ पर रिसीव रिसीवर से रिसीव नहीं कर सकता था। सो मैं इस मेथड को डायरेक्टली यहाँ से पास करता हूँ, ठीक है, और इसके अंदर हम पास कर देते हैं कॉन्टेक्स्ट। सो ये मैंने पास कर दिया कॉन्टेक्स्ट, ठीक है। अच्छा जी, अब यहाँ पर ये कॉन्टेक्स्ट हमारे पास पास हो चुका है, लेकिन अब इसमें प्रॉब्लम ये है कि जब हम इसको एग्जीक्यूट करेंगे ये इस पूरे के पूरे मेथड को, तो उसके अंदर हमारे पास ये जो डायरेक्टली दिस हमने यूज़ किया हुआ है ये हमारे पास यूज़ नहीं होंगे, ठीक है। और दूसरी बात ये कि इस मेथड को हमें क्या कर देना है, स्टैटिक कर देना है, ताकि हम इसको वहाँ से यूज़ भी कर सकें।
सो ये मेथड स्टैटिक हो गया। जैसे ही स्टैटिक आप इसे करेंगे तो ये दिस हमारा कोई भी यूज़ नहीं होगा और ये वैसे भी हमें ये रिक्वायर्ड ही नहीं है टाइटल और मैसेज, तो मैं इसको डिलीट कर रहा हूँ और दिस की जगह पर हमने जो कॉन्टेक्स्ट यूज़ किया सो मुझे वहाँ पर हर जगह पर क्या करना है, इस कॉन्टेक्स्ट को पास कर देना है ताकि ये चीज़ें मेरे पास ख़त्म हो जाएं बिल्कुल भी। अच्छा जी, और यहाँ पर भी मैंने दिस पास किया हुआ है। ओके, Notification मैनेजर यहाँ पर डायरेक्टली एक्सेसिबल नहीं होगा मेरे पास, ठीक है। सो उसके लिए मुझे क्या करना होगा, अलग से यहाँ पर मैं पूरा Notification मैनेजर डॉट कॉम्पैक्ट का जो ऑब्जेक्ट है वो यहाँ पर क्रिएट करूँगा, ठीक है। और उस ऑब्जेक्ट के थ्रू ही हम क्या करेंगे, उसका कंप्लीट यहाँ पर ऑब्जेक्ट इसको गेट कर लेंगे। सो मैं यहाँ यूज़ करता हूँ Notification compact, Notification manager compact, ये आ गया मेरे पास, ठीक है। सो इसको हम नाम दे लेते हैं Notification मैनेजर अगेन। सो ये इसको नाम दे लिया हमने, is equal to Notification sorry Notification manager compact dot from, और इसके अंदर हम पास कर देंगे कॉन्टेक्स्ट, ठीक है। सो ये डायरेक्टली मैंने यहाँ पर ऑब्जेक्ट क्रिएट करके इसको भी सेट कर दिया हुआ है। सो ये मेरे पास बिल्कुल सेट हो गया। अब इस मेथड को मैं वहाँ भी यूज़ कर सकता हूँ अपने ब्रॉडकास्ट रिसीवर में, और बटन के थ्रू भी हम इसको यूज़ कर सकते हैं इस मेथड को। अभी वापस चलते हैं अपने ब्रॉडकास्ट रिसीवर के ऊपर, ठीक है। यहाँ पर अब हमें क्या करना है, जिस जहाँ पर नल पास हो रहा था, जो मैसेज हम यहाँ पर राइट कर रहे हैं, मैसेज ऐड हो रहा है, अब इसको जस्ट हमें उस मेथड को अगेन कॉल करना है, ये जो मेथड यहाँ पर हमें क्रिएट किया हुआ था हमने, ठीक है, ताकि हमारा Notification अपडेट हो जाए। सो उसके लिए मुझे यहाँ पर क्या करना है, मेन एक्टिविटी डॉट, ये आ गया मेरे पास है Notification चैनल्स और कॉन्टेक्ट्स अवेलेबल है हमारे पास यहाँ पर, ठीक है। सो ये कॉन्टेक्ट्स हमने यहाँ पर ऐड कर दिया। अब क्या होगा कि मैसेज आएगा, रिप्लाई करेंगे आप, ऐड होगा और Notification अपडेट हो जाएगा आपका, ठीक है। सो इसकी एक बार आउटपुट चेक करते हैं। यस, यहाँ पर मैं जस्ट एक Notification सेंड कर रहा हूँ, ठीक है, और इसको एक्सपेंड करते हैं। ये हमारे पास चैट है, रिप्लाई आप करेंगे, ठीक है। सो रिप्लाई में मैं जस्ट यहाँ पर आप कुछ भी लिख दें, हेलो, जस्ट आप सेंड करेंगे यहाँ पर तो देख लें कि क्या होगा Notification के अंदर आपका मैसेज यहाँ पर ऐड हो गया। जितने मर्जी मैसेज आप यहाँ पर लिख कर ऐड कर सकते हैं। सो मैं यहाँ पे करता हूँ सेंड, मैसेज सेंड हो गया। अगेन वन ऐड करेंगे, सो हमारे पास सेंड। सो यहाँ पर आप देखेंगे अप टू सेवन मैसेजेस या सेवन लाइंस जो हैं इसके अंदर क्या हो सकती हैं, डिस्प्ले हो सकती हैं, ठीक है। सो आपको एक चीज़ और ध्यान में रखनी है कि ये Android A P I twenty four से अबव जो है ना ये सब पे काम करता है। मैसेजिंग जो आपका यहाँ पर Notification है उससे बिलो बिलो जितने भी वर्जन है वहाँ पर ये काम नहीं करेगा, ठीक है। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ता है, हमें एक चेक लगाना पड़ेगा अपनी एक्टिविटी में। सो मेन एक्टिविटी में चलते हैं, जहाँ पर आपने ये देखिएगा रिमोट इंटेंट क्रिएट किया हुआ है, ठीक है। ये रिमोट इनपुट इंटेंट क्रिएट किया हुआ है, इसके नीचे हमने ये पेंडिंग इंटेंट क्रिएट किए हुए हैं। सो यहाँ पर इसके बिल्कुल नीचे मुझे क्या करना है, मुझे एक कंडीशन अप्लाई करनी है। सो मैं यहाँ पे वही जो बिल्ड वर्जन वाली कंडीशन थी मेरी, सो उसको मैं यहाँ पर यूज़ करूँगा, डॉट बिल्ड dot version dot S D K int मैं यूज़ करता हूँ, ठीक है। ग्रेटर देन और इक्वल होना चाहिए मेरे किसके, build dot version codes dot NuGet के, ठीक है। नगट के जो, अ, अबव ग्रेटर वर्जन है वो हो या इसके इक्वल हो ए पी आई 24 के, तो मेरे पास ये काम करना चाहिए। अब इसमें क्या है कि यहाँ पर देखिएगा ये जो रिप्लाई इंटेंट आपने क्रिएट किया हुआ था, ठीक है, इसको मैं एज इट इज़, अ, कॉपी कर रहा हूँ, यहाँ पर पेस्ट करते हैं और इसके आगे से ये सारा कुछ मैं रिमूव कर देता हूँ। इसी तरह जो पेंडिंग इंटेंट 1 आपने क्रिएट किया हुआ है, सो इसको भी मैं यहाँ से कॉपी कर रहा हूँ और इसके अंदर पेस्ट कर देते हैं और यहाँ पर हम जस्ट पास कर देंगे नल, ठीक है, कि फ़िलहाल इसको हमने जस्ट डिफाइन किया कि नल है एज इट इज़ और बाकी हमने यहाँ पर पास कर दिया। ये इफ़ कंडीशन होगी। एल्स में आप क्या करेंगे, एल्स में देखिएगा कि ये आप क्लास तो कॉल कर रहे हैं, लेकिन अगर वो लोअर वर्जन है तो आपने क्या करना है, लोअर वर्जन के ऊपर आप सिंपली जिस एक्टिविटी को स्टार्ट करवाना चाहते हैं वो एक्टिविटी आप स्टार्ट करवाएंगे, ठीक है। स्टार्ट करवाने के बाद जैसे आपने pending intent dot get activity किया था, जिस तरह से ये आपने यहाँ पर यूज़ किया हुआ है, सो इसी को आप यूज़ करेंगे pending intent dot get activity को यहाँ पर, ठीक है। सो, uh, फॉर एग्जांपल मैं आपको यहाँ पर यूज़ करके दिखा देता हूँ। जस्ट हमने एज इट इज़ इसी को यूज़ करना है। सो ये मैंने यूज़ कर लिया यहाँ पर, ठीक है। सो यही एक्टिविटी ओपन हो जाएगी हमारे पास, जो भी आप ओपन करना चाह रहे हैं। सो कॉन्टेक्स्ट जिस एक्टिविटी का भी होगा। और लास्ट वन हमारे पास क्या होता है कि इस Notification को आपको मैनुअली कैंसिल भी करना पड़ता है। इस केस में तो खुद ब खुद वो, अ, मतलब हो जाती है, यहाँ पर आपको कैंसिल करना पड़ेगा। सो कैंसिल आप किस तरह से करेंगे, वही Notification कॉम्पैक्ट मैनेजर जो आपने यूज़ किया हुआ है उसी को ही यूज़ करते हुए आप इसको करेंगे कैंसिल, और इसके अंदर आप आईडी पास करेंगे सेम Notification की जो कि आपने क्रिएट की हुई है, ठीक है। लाइक ये जो मैं चैनल यहाँ पे क्रिएट कर रहा हूँ, मैंने इसकी आईडी क्या क्रिएट किया, Notification 1। सो इसी को यूज़ करते हुए ही आपने क्या करना है, इसको, अ, आईडी को आपने जो है वो, अ, ख़त्म करना है। सो मैं इसको एज इट इज़ कॉपी कर रहा हूँ इस लाइन को। सो कॉपी करके हम आते हैं यहाँ पर। सो ये पेस्ट हो गया मेरे पास और मैं इसको यूज़ करूँगा Notification मैनेजर डॉट कैंसिल, और कैंसिल के अंदर आप आईडी पास करेंगे। लाइक मेरे पास ये जो Notification, अ, हुआ था वो क्या था, 1, ठीक है। सो मैं यहाँ पर पास करूँगा 1। सो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, अ, जो लोअर वर्जन है वहाँ पर आकर इस इंटेंट को यूज़ कर सकते हैं, और ग्रेटर वर्जन होंगे तो वहाँ पर आप कुछ इस तरह से यूज़ करेंगे, ठीक है। सो अभी भी आप देखेंगे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ा, क्योंकि, अ, ये हमारे पास जो था वो, अ, ग्रेटर वर्जन है, हमें पे 26 के ऊपर है, तो हमारे पास ये कोई फ़र्क भी इस पर नहीं पड़ा। सो कुछ भी लिखने के बाद आप सेंड करते हैं तो वो ऐड होगा आपके Notification के अंदर, ठीक है। अगर लोअर वर्जन होगा तो वहाँ पर मैसेज राइट नहीं होगा, बल्कि डायरेक्टली वो एक्टिविटी ओपन करवा देगा आपको कि ये मैसेज आपका आया था, ठीक है। सो इस तरह से आप मैसेजिंग इंटेंट को और यहाँ पर डायरेक्ट रिप्लाई को या मैसेजिंग स्टाइल्स को जो है वो अपने एप्लीकेशन के अंदर यूज़ कर सकते हैं।